Hello students, welcome to MKH. मैं रूबी सिंगाटिया और आज हम आपका चैप्टर नंबर नाइन्थ जो है जिसका नाम है द स्टार, बहुत ही अच्छा सा चैप्टर है जिसके अंदर आपकी वो वाली पोइम है जो आपने बचपन में सबसे पहले सीखी थी, है ना। तो वो पोइम आपको याद होगी कि आपने बचपन में सबसे पहले इंग्लिश की अगर बात की जाए तो इंग्लिश में आपकी सबसे फेवरेट वाली, सबसे अच्छी वाली, जो आपको सबसे प्यारी पोइम लगती थी वो कौन सी होती थी, ठीक है। सो उसी पोइम को हम पूरा यहाँ पर जानने वाले हैं जो आपने बचपन में कभी फर्स्ट सेकंड क्लास में पढ़ी भी होगी, ठीक है। सो आपको सचमुच में अपनी बचपन की कुछ यादें यहाँ पर ताज़ा हो जाएंगी कि हम जो है इस पोइम की जो है बेसिकली चार लाइनें तो सबको आती थी, ठीक है। सो वो चार लाइनें जो है हम बार बार गाया करते थे, है ना। तो चलिए, तो चैप्टर पढ़ने से पहले कुछ क्वेश्चंस आपसे पूछे गए हैं तो वो आपको जवाब देने हैं। पहला है, चिल्ड्रन, बच्चों, do you remember nursery rhymes? क्या आपको वो बाल गीत याद है जो आप बचपन में नर्सरी क्लास में जो है आपको याद कराए गए थे, यानी कि जब बाल्यावस्था में जब आप थे, जब आप बहुत छोटे थे तब आपको याद करवाए गए थे, ठीक है। Which ones do you remember? क्या आपको कोई भी वैसे बाल गीत याद है जो आप बचपन में सीखे थे, ठीक है। Which is your favourite among them? तो ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार वाला जो वाली जो पोइम हुआ, हुआ करती थी हमारी, वो हमारी सबकी फेवरेट हुआ करती थी, है ना। उसके बाद है, do you remember twinkle twinkle little star? क्या आपको ये पोइम याद है? तो आप कह देंगे बिल्कुल याद है। Do you know it वो it has more lines than you read in nursery class? क्या आप जानते हैं कि आपने जो नर्सरी क्लासेस होती थी, जो आपकी छोटी क्लासेस होती थी, इसमें केवल और केवल आप चार लाइनें पढ़ते थे। क्या आप जानते हैं कि उनके अलावा भी उसकी बहुत सारी लाइनें होती थी? वो पोइम काफ़ी लंबी होती थी, सिर्फ चार लाइनें नहीं होती थी जो हम बचपन में याद किया करते थे, ठीक है। Let's read and complete poem here, ठीक है। तो चलिए फिर let's read the complete poem here. तो चलिए कि पूरी की पूरी जो कविता है वो यहाँ पर हम पढ़ते हैं, ठीक है। और एक एक वर्ड का मतलब हम जानेंगे कि एक्चुअल में जब बोला करते थे twinkle twinkle little star, how I wonder what you are, up above the world so high like a diamond in the sky. तो इन वर्ड्स का मीनिंग क्या है, ठीक है, ये लाइनें हमें क्या कहना चाहती हैं, इन सभी का मतलब एक एक करके हम जानेंगे, ठीक है। सो चलिए फिर पढ़ते हैं एक एक लाइन और फिर साथ के साथ उसका मतलब जानेंगे। ट्विंकल ट्विंकल का मतलब होता है, ट्विंकल का मतलब होता है टिमटिमाना, ठीक है। टिमटिमाते टिमटिमाते लिटिल स्टार, छोटे तारे, यानी कि एक छोटा सा बच्चा तारों को देख करके कुछ सवाल कर रहा है तारों से। क्या सवाल पूछता है बेचारा छोटा सा बच्चा उन तारों से? देखिए, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, यानी कि टिमटिमाते टिमटिमाते छोटे तारे, How I wonder what you are, how I wonder, wonder का मतलब उत्सुक, मैं ये जानने के लिए उत्सुक हूँ, what you are कि आप कौन हो, ठीक है। Up above the world so high, यानी कि इस संसार से बहुत ऊंचे, अप अबव द वर्ल्ड यानी इस संसार से ऊपर बहुत ऊंचाई पर, ये चीज़ आपको समझ में आ गई। Like a diamond in the sky, आसमान में एक हीरे की तरह तुम टिमा, टिमटिमाते हो, मैं जानने का उत्सुक हूँ कि हे तारे तुम कौन हो। ये चीज़ आपको समझ में आ गई, ठीक है। When the blazing sun is gone, जब ब्लेजिंग का मतलब होता है धधकता हुआ, ठीक है, जब धधकता हुआ सन चला जाता है, जब धधकता हुआ सूरज चला जाता है, when nothing shines upon, जब ऊपर आसमान में कुछ भी नहीं चमकता है, they then you show your little light, तब तुम आ जाते हो अपना मंद मंद प्रकाश दिखाने। यानी कि जब आसमान में कोई भी लाइट नहीं होती है, जब आसमान में कोई भी नहीं चमकता, then you show your little light, तब तुम अपना मंद मंद जो लाइट है यानी कि प्रकाश, तो तुम अपना मंद मंद प्रकाश हमें दिखाते हो। Twinkle twinkle all the night, और पूरी रात भर तुम टिमटिमाते हो। ये चीज़ आपको समझ में आ गई, ठीक है। तो नेक्स्ट पढ़ते हैं, then the traveller in the dark, फिर अंधेरे में, ट्रैवलर यानी कि मुसाफिर, फिर अंधेरे में जो मुसाफिर जो, जो यात्रा करते हैं रात के समय में, thanks you for your tiny spark, तुम्हारा धन्यवाद करते हैं, फॉर योर टिनी स्पार्क यानी कि उस चिंगारी के लिए या छोटी मंद रोशनी के लिए जो तुम देते हो। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। How could he see where to go, वो कैसे जान पाता कि कहाँ जाना है, if you did not twinkle so, अगर तुम इस तरह से नहीं टिमटिमाते। यानी कि ये क्या कहना चाह रहा है, then the traveller in the dark, कि फिर वो मुसाफिर जो अंधेरे में जा रहा होता है, thank you for your tiny spark, तुम्हारी छोटी मंद रोशनी के लिए तुम्हारा धन्यवाद करता है। How could he see where to go, वो कैसे जान पाता कि कहाँ जाना है, if you did not twinkle so, अगर तुम इस तरह से नहीं टिमटिमाते, यानी कि अगर तुम इस तरह से रोशनी नहीं देते तो रात में जो मुसाफिर है वो कैसे जान पाता कि रास्ता किधर है, कहाँ जाना है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। In the dark blue sky you keep, यानी कि अंधेरे नीले आसमान में तुम हो, या अंधेरे नीले आसमान में से, in the dark blue sky you keep, यानी कि उस अंधेरे आसमान में से, तुम रखते हो, कीप यानी तुम रखते हो, often through my curtains peep यानी कि तुम प्राय जो है, ऑफन का मतलब प्राय यानी अक्सर, ठीक है, अक्सर थ्रू my curtain यानी कि मेरे पर्दों के बीच में से, यानी खिड़की पर जो पर्दे होते हैं तो उन पर्दों में जो थोड़ी सी जगह होती है उस जगह में से होकर पीप यानी कि तुम मेरे कमरे में झांकते हो। यानी कि सिंपल सी बात है कि जब मेरी खिड़की होती है, खिड़की पर जो पर्दे होते हैं, पर्दे में थोड़ी सी जगह होती है तो वहाँ से मुझे दिखाई देते हैं कि तुम टिमटिमा रहे हो, यानी कि ऐसे लगता है कि तुम अक्सर जो है उन पर्दों के बीच में से मेरे कमरे में मेरी तरफ झांकते हो। For you never shut your eye, क्योंकि तुम अपनी आंखें कभी बंद नहीं करते, till the sun is in the sky, जब तक ये जो सूरज है वो वापस से आसमान में नहीं आ जाता। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। नेक्स्ट है as your bright and tiny spark. As your bright, bright का मतलब चमकदार, प्रदीप्त, ठीक है, एंड टीनी यानी कि छोटा, टीनी यानी छोटा, टाइनी भी इसको कहते हैं, टाइनी, टाइनी यानी छोटा, स्पार्क यानी कि प्रकाश, ठीक है, जैसे तुम्हारा जो चमकदार और छोटा प्रकाश है, lights, lights the traveller in the dark, यानी कि जब कोई मुसाफिर अंधेरे में चलता है तो उसको रोशनी प्रदान करता है, यानी कि उसको रोशनी देता है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। Lights the traveller in the dark यानी कि उसको रोशनी प्रदान करता है। दो, यद्यपि I know, I know not what you are, यद्यपि मैं नहीं जानता कि तुम कौन हो, नो मतलब जानना, व्हाट यू आर कि आप कौन हो। ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, टिमटिमाते टिमटिमाते छोटे तारे, मैं अभी भी ये नहीं जानता कि तुम कौन हो। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। तो आपको अपनी नर्सरी क्लास की वो पोइम याद आ गई होगी जो आपने बहुत बार की थी, है ना। और ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, और इस पोइम को इसी नाम से हम जाना करते थे, है ना। और इस पोइम की चार ही लाइनें हमें जो है याद होती थी, लेकिन ये पोइम एक्चुअल में इतनी बड़ी है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। तो चलिए फिर, क्योंकि बहुत ही छोटी सी पोइम थी, फटाफट से हमने कंप्लीट कर ली है। अब इसके एक्टिविटीज पर आते हैं। तो सबसे है write T for true and F for false, यानी ट्रू फॉल्स आपने जाने हैं। सबसे पहले है the moon looks like a diamond in the sky. जो मून है यानी कि जो चांद है वो हीरे के समान आसमान में दिखाई देता है क्या? तो आप कह देंगे नहीं, ये तो गलत हो गया। एक्चुअल में मून नहीं दिखाई देता, बल्कि स्टार्स जो हैं, जो तारे हैं, वो डायमंड की तरह दिखाई देते हैं आसमान के अंदर। आपने अभी पोएम के अंदर पढ़ा था like a diamond in the sky, ठीक है। तो वो स्टार्स के लिए कहा गया है, तारों के लिए, टिमटिमाते तारों के लिए कहा गया है ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, ठीक है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। तो ये गलत हो जाएगा, मून के लिए ये नहीं कहा गया है। मून मतलब चांद और स्टार मतलब तारे, ठीक है।
नेक्स्ट है the star shows its little light after the sunset कि ये जो स्टार हैं, ये जो तारे हैं, वो अपनी छोटी छोटी प्रकाश जो है वो दिखाते हैं जब सूर्य चला जाता है, जब सूर्यास्त हो जाता है तो हम कहेंगे बिल्कुल सही, ठीक है, सो ये ट्रू है। थर्ड है the star shines brighter than the sun जो तारे हैं वो सूर्य से ज़्यादा चमकते हैं तो आप कह देंगे नहीं, उनका प्रकाश बहुत थोड़ा होता है। सूर्य का प्रकाश तो बहुत ज़्यादा होता है, तभी तो रात को थोड़ा थोड़ा अंधेरा होता है, हमें थोड़ा थोड़ा दिखाई देता है, ठीक है, जब तारे होते हैं। लेकिन जब सूर्य आता है तो हमें पूरी रोशनी जो है वो दिखाई देती है, मतलब ये फॉल्स हो गया। जो स्टार्स हैं, जो तारे हैं, उनका प्रकाश सूर्य से ज़्यादा नहीं दिखता है पृथ्वी पर। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। नेक्स्ट है question answers. So first question है who is the boy speaking to, यानी कि जो लड़का है वो किस से बात कर रहा है। तो लड़का तारों से बात कर रहा है, स्टार से बात कर रहा है, तो आप कह देंगे the boy is speaking to the twinkling little star, यानी कि जो चमकते हुए टिमटिमाते हुए छोटे तारे हैं उनसे बात कर रहा है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। सेकेंड क्वेश्चन है why does the traveller thank the star, कि जो ट्रैवलर है, जो मुसाफिर है, वो तारों का धन्यवाद क्यों देता है। तो आप कह देंगे the traveller thanks the star for his tiny spark, यानी कि जो छोटी, जो प्रकाश दे रहा है, छोटा प्रकाश जो दे रहा है उसके लिए वो थैंक यू करता है। Now he can see where to go, अब मुसाफिर देख सकता है कि कहाँ पर जाना है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई, ठीक है। Now the next question is what happens when the sun goes away, जब सूर्य चला जाता है तो क्या होता है। तो आप कह देंगे when the sun goes away the little stars start twinkle, यानी कि जब सूर्य चला जाता है तो छोटे छोटे तारे टिमटिमाना शुरू कर देते हैं। Now the fourth question is how does the boy know that the star is peeping through his curtains, इस लड़के को कैसे पता चलता है कि वो जो तारे हैं वो उसके जो कर्टन है, पर्दे हैं, पर्दे के बीच में जो जगह है उसके अंदर से उसके कमरे में झांक रहे हैं, उस लड़के को कैसे पता चलता है। तो आप कह देंगे the boy knows it when he sees the twinkle of the star through curtains in the dark blue sky, कि जब वो अंधेरे नीले आसमान में देखता है अपने पर्दों के बीच में से, ठीक है, अपने पर्दों के बीच में से जब वो अंधेरे नीले आसमान में देखता है तो उसे तारे दिखाई देते हैं और उसे लगता है कि तारे मेरी तरफ देख रहे हैं, मुझे तारे दिखाई दे रहे हैं तो तारे भी मेरे को देख रहे हैं। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। Now the next question is what is the colour of the sky at night, कि रात को आसमान का रंग कैसा होता है। तो आप कह देंगे डार्क ब्लू होता है। सो ये आप कह देंगे dark blue is the colour of the sky at night, रात को इसका रंग गहरा नीला होता है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई, ब्लैक नहीं कह सकते, गहरा नीला, ये चीज़ आपको समझ में आ गई, वो ब्लैक जैसा ही लगता है गहरा नीला, ठीक है।
सो सिक्स क्वेश्चन है what happens when the sun comes back in the sky क्या होता है जब जो सन है, जो सूरज है, वो जो स्काई है उसके अंदर वापस आ जाता है तो हमारे जो स्टार्स हैं वो टिमटिमाना बंद कर देते हैं। तो आप कह देंगे when the sun comes back in the sky the little the little star can not show up its twinkle यानी कि वो अपनी टिमटिमाहट जो है वो नहीं दिखा पाता क्योंकि सूरज का प्रकाश इतना ज़्यादा हो जाता है कि उनका प्रकाश बहुत छोटा होता है और हमें दिखाई नहीं देता, ठीक है? ये बिल्कुल उसी तरीके से है कि जब बड़ी लाइट सामने से आ जाती है तो हमें छोटी लाइटें दिखाई नहीं देती है, ठीक है? क्योंकि उस बड़ी लाइट का प्रकाश इतना ज़्यादा होता है कि वो छोटी लाइटों को छुपा लेती है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई? तो ये था आपका चैप्टर, आपको नर्सरी क्लास की याद आ गई होगी, है ना? सो बहुत ही मज़ेदार सा चैप्टर था। तो आज की क्लास यहीं पर ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट चैप्टर जो है वो देखेंगे नेक्स्ट क्लास के अंदर। तब तक के लिए all the best for your self studies.